नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव शर्मा स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल अध्ययन कोचिंग पॉइंट में। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, बायोलॉजी की क्विज चल रही है। स्वास्थ्य एवं पोषण आपके हेडिंग का नाम है, हेल्थ एंड न्यूट्रिशन। इसके टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस हर पार्ट में मैं आपको करा रहा हूँ। तो आज इसका तीसरा पार्ट है, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर। सबसे पहला क्वेश्चन है कि शरीर के अंदर लौह की कमी से उत्पन्न होने वाला रोग है। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, रक्तहीनता। शरीर की कमी, वो खून की कमी से शरीर में रक्तहीनता हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चेचक या स्मॉल पॉक्स इंग्लिश में भी लिखा जाता है, होने का कारण है। तो सही आंसर है इसका option number B, variola virus. Variola virus चेचक या स्मॉल पॉक्स होने का कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गाय के दूध का रंग किसकी मौजूदगी के कारण थोड़ा पीला होता है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, कैरोटीन की मौजूदगी के कारण गाय के दूध का कलर पीला हो जाता है थोड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्राय वायु के माध्यम से फैलता है? तो सही आंसर है इसका option number A, option number A plague. Plague जो है वो वायु के माध्यम से फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और सभी जल से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अन्न एक समृद्ध स्रोत होते हैं। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, स्टार्च के। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इनमें से वसा में कौन विलय नहीं होता है? तो सही आंसर है इसका option number B, vitamin B वसा में विलय नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किसका उपयोग रक्त कैंसर के उपचार में किया जाता है? तो सही आंसर है इसका option number D, blood cancer कह सकते हैं आपको, उसके उपचार में कोबाल्ट सिक्सटी का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शरीर की विभिन्न गतिविधियों के लिए ऊर्जा स्रोत हैं। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, कार्बोहाइड्रेट, क्योंकि शरीर की को एकदम से ऊर्जा चाहिए होती है, ठीक है, और उसकी विभिन्न गतिविधियों के लिए वो ऊर्जा एकदम से तुरंत ऊर्जा हमें कहाँ से मिलती है? क्विक एनर्जी, कार्बोहाइड्रेट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मनुष्य के नेत्र के स्वस्थ संचालन के लिए किस विटामिन का संबंध है?
तो सही आंसर है इसका option number A, vitamin A. तो मनुष्य के नेत्र का स्वस्थ संचालन के लिए, क्योंकि इसकी कमी अगर हो जाती है तो मनुष्य को रतौंधी रोग होता है, जिसमें रात को शाम के समय कम चमकने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सनशाइन विटामिन है। सनशाइन या सूर्य से जो प्राप्त होता है उस विटामिन को क्या कहते हैं? तो सही आंसर है option number D, vitamin D को सूर्य के द्वारा और मछली के यकृत के तेल द्वारा हम इसको प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ईसीजी है, ज़्यादातर इसमें सी की सी की फुल फॉर्म पूछी जाती है, तो क्या है ये? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, और ये हृदय की धड़कन के लिए यूज किया जाता है। एक होता है ईईजी, वो मस्तिष्क की धड़कन के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मस्तिष्क के लिए यूज किया जाता है, ये हृदय की धड़कन के लिए। निम्नलिखित में से विटामिन कौन सा है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, फोलिक अम्ल जो है वो आपका विटामिन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा रोग रक्तदान द्वारा नहीं फैलता है? तो सही आंसर है इसका option number B, typhoid. Next question, निम्नलिखित में से कौन सा सही मेल है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, हाइपरटेंशन अगर आपको हो जाती है तो आपको दिल का दौरा पड़ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चौदह वर्ष की आयु के बच्चों के लिए, बच्चों के विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, चौदह वर्ष की आयु के बच्चों के लिए प्रोटीन की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीत ज्वर संचारित किया जाता है। तो सही सही आंसर है इसका एडीज द्वारा, एडीज मच्छर द्वारा पीत ज्वर संचारित किया जाता है, और मलेरिया मादा एनाफिलीज द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानव शरीर में इन्फेक्शन रोकने के लिए कौन सा विटामिन मदद करता है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, इसे प्रतिरक्षा प्रतिरक्षा विटामिन भी कहा जाता है, विटामिन ए को, ध्यान रखना, ये रोगों से लड़ने में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छिली हुई सब्जी को धोने के, धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? छिली हुई सब्जी, तो इसका आंसर है option number B, vitamin C निकल जाता है, क्योंकि छिली हुई सब्जी में क्या होता है, थोड़ा थोड़ा खटासपन होता है, ठीक है, सब्जी कच्चियों में, तो वो खट्टा जो होते हैं वो विटामिन सी के स्रोत होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विटामिन बी सिक्स की कमी से पुरुष में हो जाता है। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर अरक्तता, पुरुषों में अरक्तता हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पीलिया एक प्रतीक है।
तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, यकृत की बीमारी का। अगर आपको पीलिया हो रहा है तो आपका उसमें कौन सा भाग ग्रस्त है? लीवर, यकृत या जिगर कह सकते हो आप। चेचक के प्रति टीकाकरण में समावेश किया जाता है। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, जीवित प्रतिरक्षियों का। चेचक के टीके में जीवित प्रतिरक्षियों का समावेश किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस बीमारी में रक्त में शर्करा का स्तर बढ़ जाता है उसका क्या नाम है? ये तो आपको पता ही है कि शर्करा अगर बढ़ रही है तो डायबिटीज हो जाती है, और डायबिटीज इसमें चारों ऑप्शन में है, तो आपको उस बीमारी का नाम देखना क्या है। तो सही आंसर है इसका option number A, diabetes mellitus. Next question है आपका, मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, यकृत, लीवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? उसका रासायनिक नाम भी साइनोकोबालामिन है, तो उससे ही पता चल रहा है। तो कोबाल्ट होता है option number D, vitamin B twelve में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मिनी माता रोग का कारण है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पारे की वजह से मिनी माता रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, परजीनी फसल स्वर्ण चावल किस वांछनीय लक्षण के लिए तैयार की गई है? तो सही आंसर है इसका option number A, vitamin A के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित सूचियों में नीचे दिए गए कोड का सही उत्तर चुनिए। तो विटामिन सी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी, पहले का डी हो जाएगा। उसके बाद विटामिन बी वन से क्या होता है? बेरी बेरी, ये हो गया। विटामिन ए से क्या होता है? रतौंधी, ये हो गया। तो क्या बचा फिर? फॉलिक अम्ल। तो फॉलिक अम्ल से क्या हो जाएगा आपका? रक्त अल्पकता। ठीक है, तो इसका जो आंसर होगा भाई पहले का चौथा ऑप्शन नंबर एक में दे रखा है, केवल दो में है, पहले का चौथा, और तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मिला लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित अनुवांशिक रोगों में कौन से, कौन यौन संबंधित है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, ये अनुवांशिक भी हो जाता है, हीमोफीलिया, हीमोफीलिया ये यौन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जापानी एन्सेफेलाइटिस का कारक होता है। तो सही आंसर है वायरस, ऑप्शन नंबर बी, विषाणु। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, दोषयुक्त वृक्क वाले व्यक्तियों के लिए अपोहन का उपयोग किया जाता है, इसके निहित प्रक्रम है। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, परासरण द्वारा हम इसका अपोहन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? थायमिन बेरी बेरी बिल्कुल सही है, विटामिन डी सूखा रोग बिल्कुल सही है, विटामिन के बांध्यपन ये गलत है क्योंकि वो विटामिन ई से होता है, और नियासिन पेलाग्रा ये भी बिल्कुल सही है। तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि वो विटामिन बांझपन जो होता है वो विटामिन ई से होता है। ई ई जी, अभी मैंने पीछे बताया था ई सी जी और ई ई जी। ई सी जी तो हृदय से होता है, ई ई जी होता है मस्तिष्क से संबंधित। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, मस्तिष्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, केसिन दुग्ध होता है या होती है? तो सही आंसर है इसका option number C, vitamin protein. Next question है, किसी तत्व की कमी के कारण घेंघा रोग होता है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, आयोडीन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण दूध में मिठास आ जाती है? तो सही आंसर है इसका option number B, lactose. Lactose के कारण दूध में मिठास आ जाती है और लैक्टिक एसिड के कारण क्या हो जाता है, खट्टा हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सुअरों को मानव रिहायशी क्षेत्रों से दूर रखना उसके लिए उन्मूलन में सहायक है। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, जापानी एनसेफेलाइटिस, ये रोग हो जाता है, ठीक है। और ये जापान, ये कहाँ से है? ये ये एक वायरस है, ध्यान रखना आपको, जो सुअरों से निकलता है। घात करो और छिप जाओ नाम के विख्यात विषाणु हैं। तो सही आंसर है इसका option number A, R S V विषाणु, घात करो और छुप जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स समूह से संबंधित नहीं है? विटामिन बी वन होता है थायमिन, बी टू होता है राइबोफ्लेविन, और विटामिन पायरिडॉक्सिन क्या होता है?
बी फोर होता है शायद। और उसके बाद में आपका आ जाता है रेटिनॉल। रेटिनॉल इसका गलत आंसर है, तो ये आपका सही होगा, option number C. Next question है आपका, निम्नलिखित सूची को मिलान कीजिए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए। मिलान कर लेते हैं हम इसका। पहले का बी है, ओ ओटा ओटाइटिस, ये होता है कान में। अगला है एनसेफेलाइटिस, ये होता है भैया मस्तिष्क में। उसके बाद है लोरिंजाइटिस, ये होता है गले में। उसके बाद है हिपेटाइटिस, ये तो आप जानते हो हिपेटाइटिस भी कहाँ होता है, ये होता है आपका यकृत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कुनैन के अतिरिक्त निम्नलिखित में से कौन सा शाक्य औषधि मलेरिया के उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है, कुनैन के अलावा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आर्थीवर्ट आर्टीवर्ट आर्टीथर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी कमी से रिकेटस होता है? ये तो सभी को पता होगा, सिंपल क्वेश्चन है। तो सही आंसर है इसका option number A, vitamin D. Next question है आपका, सूची को मिलान करना है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बताया था। जो ईईजी है पहले का तीसरा हो जाएगा, मस्तिष्क से है। ईसीजी आपका हृदय से है, दूसरे का चौथा हो जाएगा, ठीक है। अब ईओजी और ईएमजी की बारी है, देख लेते हैं पहले का तीसरा केवल एक ही ऑप्शन में दे रखा है, आप इस तरीके से भी इसको right answer option number B लगा सकते हो, ठीक है। दूसरे का चौथा, फिर तीसरे का ईओजी, ईओजी आपका आँख से है, और चौथा ईएमजी आपका मांसपेशी से है। ये सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रोटीन दूध में पाई जाती है? तो सही आंसर है इसका option number B, casein. Next question है आपका, पीलिया में दुष्प्रभावित होता है, तो सभी को पता है, अभी पीछे भी आया था। सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, यकृत या लीवर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रुधिर में श्वेत रक्त कणिकाओं आरबीसी की अत्यधिक मात्रा में उपस्थित को रोग विज्ञान की भाषा में कहते हैं। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, ल्यूकेमिया। इसको क्या कहते हैं? ल्यूकेमिया। ये कहाँ का कैंसर होता है? मस्तिष्क का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्योंकि इसमें इसमें क्या होता है आपका आरबीसी ओ डब्ल्यूबीसी की जो है मात्रा बढ़ जाती है। चिकित्सक परामर्श देते हैं कि हमें अपना भोजन वनस्पति घी की अपेक्षा तेल में बनाना चाहिए, क्योंकि सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, तेल में असंतृप्त वसाएं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कोलेस्ट्रॉल है, तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, जंतु वसा में उपस्थित वसीय अल्कोहल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, आहार में लवण का मुख्य उपयोग है, तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, भोजन के पाचन के लिए अपेक्षित हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लघु मात्रा में पैदा करना, लवण का ये मुख्य उपयोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं, तो जैसा कि हमें पता है जल में बी और सी घुलनशील हैं, उसके अलावा सारे वसा में हैं। तो बी को क्या कहते हैं, बी के नाम है इसमें, बी के बहुत सारे नाम हैं, बहुत सारे पार्ट हैं। और सी को क्या कहते हैं ये भी आपको पता है, एस्कॉर्बिक एसिड। तो वसा में घुलनशील पूछा है, तो जिसमें एस्कॉर्बिक एसिड आ रहा हो वो तो है ही नहीं, चलो, और जिसमें बी का कोई आ रहा हो तो वो भी नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा भैया option number B, calciferol, carotene और टोकोफेरोल, ये वसा में घुलनशील। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक कार्यशील महिला को प्रतिदिन कितना प्रोटीन लेना चाहिए? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, पैंतालीस ग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गोल्डन चावल एक प्रचुरतम स्रोत है, तो सही आंसर है इसका option number A, vitamin A का। तो दोस्तों आज के हमारे पचास क्वेश्चन खत्म हुए। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में कोई भी प्रॉब्लम हो तो हमें बताएं ताकि हम आपकी प्रॉब्लम को सोल्व कर सकें। और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।